अब हम डिस्कस करते हैं सर bcom प्रोग्राम के पेपर सिलेक्शन को लेके। मैं अगेन bcom प्रोग्राम के पेपर को सिलेक्शन को लेके आपको सिर्फ एक ही बात मैं हर बार बोलता हूं, ध्यान रखना है, बुक्स अवेलेबल है या नहीं है, बस। पेपर नंबर सात, इसके अंदर कुछ ऑप्शन दिए गए, जैसे पॉलिटिकल साइंस हो गया आपके, साइकोलॉजिकल हो गया आपका, संस्कृत हो गया। अब भैया संस्कृत अगर तुम्हें देना ही था तो अब इनका ये मानना है कि दिल्ली यूनिवर्सिटी में दुनिया भर के बच्चे पढ़ते हैं, तो इसलिए ऑप्शन दे दिया। चलो संस्कृत को देना था तो पहले से प्रमोट करते ना दिल्ली के अंदर भी तो, लेकिन आप बताओ नाइन्थ के बाद, टेंथ के बाद मेरे ख्याल संस्कृत है नहीं, और किसी किसी के टेंथ में भी नहीं है, पांच ही सब्जेक्ट होते हैं, छठा सब्जेक्ट होता है। तो ये सब्जेक्ट तो मैक्सिमम बच्चों का कट हो जाता है। हालांकि मैं ये नहीं कह रहा कि ये सब्जेक्ट खराब है, मैं ये कह रहा हूं कि आपने नहीं पढ़ा तो ये लोगे नहीं। आपके पास ये पॉलिटिकल साइंस, पॉलिटिकल साइंस से वैसे ही दिमाग में हमारे एक ख्याल आता है सर ये आर्ट्स के स्टूडेंट का है, ठीक है ना। और मैं ये, मेरा ये मानना है कि जो ये आर्ट्स के स्टूडेंट का है, मेरा ये मानना है कि जो पॉलिटिकल साइंस है हर किसी को पढ़ना चाहिए, लेकिन एक होता है हमें इंटरेस्ट के लिए पढ़ना, एक होता है हमें मार्क्स लाने के लिए पढ़ने के लिए। तो यहाँ पे देखा जाए ना तो मार्क्स लाने के लिए पढ़ने के लिए कहीं से कहीं तक हमारा बस मेन फोकस होता है कि भैया पेपर देना, पेपर पास हो जाए बस। तो ये सब्जेक्ट भी कट हो जाता है जिन बच्चों को लेना है। तो आपके पास इसमें सिर्फ एक ये सब्जेक्ट बनता है जो आपको चूज करना है। इसका बुक्स भी आप डाउनलोड कर सकते हो, आपके पास अवेलेबल है पेपर नंबर सात में। तीन सब्जेक्ट तो आपके कोर हैं जो कि आपको चूज करना है, that is एक आपका एफएम है, एक आपका बिजनेस स्टैट्स है, एक प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग है। तीन ऐसे सब्जेक्ट है जो कि आपको लेने ही लेने, इसमें कोई चॉइस नहीं है। एक और सब्जेक्ट आपको ईवीएस, हर किसी को, हर किसी को ईवीएस दे दिया ना, इसमें
ईवीएस पार्ट टू दिया है।
वन पढ़ लिया, पार्ट टू आपने चेक किया सिलेबस? नहीं चेक किया। तो ईवीएस जो पार्ट टू दे रखा है वो लेना ही लेना। तो चार सब्जेक्ट हो गए। पांचवा सब्जेक्ट मैंने ये बता दिया। एक और सब्जेक्ट है पेपर नंबर छह, पेपर नंबर छह और सात, यानी आपका पेपर नंबर कौन सा मिसिंग कर दिया इन्होंने, चौथा पेपर बोल रहा है कि हम एग्जाम वाले दिन आपको क्वेश्चन पेपर आंसर शीट के साथ देंगे और सिर्फ आपको लिखना होगा। इसका ये du वालों का है कि आंसर शीट मिलेगा आपको एग्जाम में। तो आगे एक इंग्लिश कम्युनिकेशन इन प्रोफेशनल, मेरे हिसाब से इसका मतलब कि होगा अच्छा सब्जेक्ट, लेकिन भैया चीजें अवेलेबल नहीं है। इसके बाद पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, ये भी मेरे समझ से एक रंगमंच बनता है जिनका आपको स्टडी मटेरियल मिल जाता है, एक बिजनेस कम्युनिकेशन बनता है। आपको ये दो सब्जेक्ट में से कोई एक सब्जेक्ट चूज करना है। रंगमंच आपका एक हिंदी का सब्जेक्ट है, नाम थोड़ा सा इन्होंने अटपटा रखा हुआ है लेकिन है हिंदी का सब्जेक्ट।
और जो बिजनेस कम्युनिकेशन है ये कंपनी लॉ से रिलेटेड है सारा, कहीं ऐसा मत सोचना बिजनेस कम्युनिकेशन है बिजनेस की बोलचाल क्या होता है। इसमें बोर्ड मीटिंग डिस्कशन होगा, इसके अंदर आपका एजीएम डिस्कशन होगा, तो ये सारी चीजें। हाँ, कंपनी लॉ से रिलेटेड है कि बोर्ड मीटिंग कैसे होते हैं, कैसे मेंबर जाते हैं, उसके ऊपर लेटर कैसे भेजोगे, नोटिस कैसे दोगे, तो ये सारी चीजें हैं यहाँ पे। तो बिजनेस कम्युनिकेशन का मतलब एक कंपनी अपने शेयर होल्डर के साथ किस तरीके से कम्युनिकेशन करे, तो वो चीजें यहाँ पे सिखाई जाती है, तो वो सीख सकते हो। हाँ, अगर आप बात करते हो सर इन दोनों सब्जेक्ट में से हमारे जीवन में कौन से पॉइंट्स काम आ सकता है, तो ये बिजनेस कम्युनिकेशन आपका काम आने वाला सब्जेक्ट है जो डे टू डे लाइफ में यूज होता है। तो वो आपकी मर्जी है कि आप लेना चाहते हो नहीं लेना चाहते। तो टोटल मिला के हमारे पास सब्जेक्ट्स क्या क्या हो गया अगर मैं देखूं तो पहला हो गया हमारे पास एफएम, दूसरा हो गया हमारे पास बिजनेस स्टैट्स, तीसरा हो गया हमारे पास प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग, चौथा हो गया हमारे पास ईवीएस, पांचवा हो गया हमारे पास साइकोलॉजिकल, और छठा हो गया हमारे पास आपका या तो बिजनेस कम्युनिकेशन ले लो या फिर आप ले लो रंगमंच। और एक जो सब्जेक्ट मिसिंग है चार नंबर, वो du ने बताया नहीं है कि करेंगे करेंगे। मेरे ख्याल पिछली बार भी आपसे एक पेपर देने के लिए मना कर दिया था, नहीं लिया था ना, इंग्लिश का जो भी था पेपर नहीं लिया था। तो ये सब्जेक्ट है, तो ये सब्जेक्ट चूज करने हैं, बाकी अलग अलग सब्जेक्ट में मत फंस जाइएगा। काफी सारे बच्चे क्या करते हैं, ये कर लेते हैं, वो सोचते हैं यार मेरी पर्सनैलिटी इतनी अच्छी नहीं है तो शायद इसमें मुझे ऐसे इंप्रूवमेंट की कुछ बातें नजर आ जाए जिससे कि पर्सनैलिटी डेवलप हो जाए। ऐसा कुछ भी नहीं लिखा होगा। ये क्या सब्जेक्ट बनाया है ये सिर्फ du वालों को भी नहीं पता चलता जब क्वेश्चन पेपर क्या बनाए ना बनाए। सेम ऐसे एक आपका बता दिया प्रोफेशनल लाइफ में क्या कम्युनिकेशन की जरूरत होगी, तो मेरे समझ से ये सब चीजों का काम नहीं है, ये पेपर है और ये पेपर आपको सेलेक्ट करने होंगे तो बेटर रहेगा। सेमेस्टर पांच के subject selection बता दो, मैंने बता दिया है सोनू सिलेक्शन पांच के सब्जेक्ट, और मैंने यूट्यूब पे भी वीडियो डाल दिया है, आप वहां पे जाके चेक कर सकते हैं सेमेस्टर पांच में कौन कौन से सब्जेक्ट सेलेक्ट करने चाहिए, मैंने बता दिए हैं उसके भी।